Hello friends, welcome to our YouTube channel astrology tips Hindi में आज की वीडियो F Naam Ki rashi kya hai, जाने अपने और अपने प्यार के बारे में सच्ची बातें। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार व्यक्ति के जन्म तिथि, जन्म महीने और जन्मवार के साथ ही व्यक्ति के नाम के पहले अक्षर का भी काफी महत्व बताया गया है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार भी एक ऐसी विद्या है जिसे जानकर हम किसी भी व्यक्ति के स्वभाव के बारे में काफी कुछ अनुमान लगा सकते हैं। अतः नाम के पहले अक्षर के आधार पर व्यक्ति के स्वभाव और भविष्य से जुड़ी कई बातें जान सकते हैं। आज इस वीडियो में हम आपको एफ अक्षर से नाम वाले जातकों की राशि और उनकी लाइफ के कुछ बड़े राज के बारे में बताएंगे। यहाँ आप न सिर्फ इनकी खूबियों के बारे में जानेंगे बल्कि इनकी कुछ कमियों के बारे में भी आज हम यहाँ बात करेंगे। इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल Astrology Tips Hindi में सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही सब्सक्राइब करें, जिससे आपको हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। साथ ही बेल आइकन को भी जरूर क्लिक करें। तो चलिए अब वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं F Naam Ki rashi क्या होती है। F Naam Ki rashi धनु राशि होती है। धनु राशि के स्वामी ग्रह गुरु हैं। इनके भाग्यशाली अंक की बात करें तो उसमें तीन अंकों को काफी महत्व दिया गया है। F नाम वाले लोगों के जीवन की सच्ची बातें। वे लोग जिनका नाम F लेटर से शुरू होता है, astrology कहती है कि ऐसे लोग स्वभाव से बहुत ही प्यारे, ओपन माइंडेड और लोगों की मदद करने वाले होते हैं। रिश्तों की अहमियत काफी अच्छे से जानते हैं। कई रिश्तों को एक साथ लेकर आगे चलने की इनमें गजब की क्षमता होती है। ये सबको खुश रखना अच्छे से जानते हैं। इनके पास एक ऐसा दिल होता है जो दूसरों को कभी दुखी नहीं देख सकता। ये हमेशा इस बात से डरते हैं कि इनकी वजह से किसी का दिल ना टूट जाए। जाने अनजाने में भी ये ऐसा काम नहीं करना चाहते जिनसे किसी का दिल दुखे। जिम्मेदारी निभाने के मामले में सबसे आगे रहते हैं। अपने परिवार से इनका बेहद ही लगाव होता है। ये लोग अपने परिवार की खुशियों की बड़ी परवाह करते हैं और उन्हें खुशियां देने के लिए हर संभव प्रयास करते हैं। इनकी फ्रेंड लिस्ट काफी लंबी होती है, यानी कि इनके काफी दोस्त होते हैं। दोस्ती करना ही नहीं बल्कि दोस्ती निभाना भी ये लोग बखूबी जानते हैं। इनके हंसमुख स्वभाव के कारण इनके दोस्त भी बहुत जल्दी बन जाते हैं। अगर इनकी कमी की बात करें तो ये लोग काफी भावुक होते हैं। स्वभाव में अधिक भावुकता होने के कारण ये जल्द ही लोगों के झूठे आंसू पर यकीन कर लेते हैं, जिस कारण कई बार इनका दिल भी दुखता है। प्यार की बात करें तो प्यार में इतने समर्पित होते हैं कि अपने साथी की खुशी के लिए कुछ भी करने को तैयार रहते हैं। इन्हें सीरियस रिलेशनशिप पसंद होती है। प्यार में इनका स्वभाव थोड़ा शर्मीला होता है। प्यार तो कर लेते हैं लेकिन प्यार में पहल करने में सोचते काफी ज्यादा हैं। इसीलिए इन्हें एक ऐसे साथी की तलाश होती है जो बिना कहे ही इनके फीलिंग्स को समझ सके। प्यार में ये चाहते हैं कि इनका साथी हमेशा भीड़ से अलग नजर आए। प्यार में केयरिंग नेचर रखने वाले इस अक्षर से नाम वाले लोग अपनी खुशी से पहले अपने साथी की खुशियों का ध्यान रखते हैं। एफ अक्षर से नाम वाले लोगों का जीवन साथी काफी भाग्यशाली होता है, क्योंकि ये चाहे कितने भी बिजी रहे लेकिन अपने साथी के लिए वक्त निकाल ही लेते हैं और उन्हें शिकायत का कोई भी मौका नहीं देते। F लेटर से नाम वाले लोग अपनी लाइफ में बेहद ही कॉन्फिडेंट होते हैं और अपने जीवन में बैलेंस्ड बनाकर रखते हैं। न मिलने वाली चीजों पर रोने के बजाय उसे छोड़कर आगे बढ़ना इन्हें पसंद होता है। ये लोग नई शुरुआत में भरोसा रखते हैं। एक बार जो लक्ष्य ये निर्धारित कर लें उसे पाकर ही दम लेते हैं। ये अपने सिद्धांतों पर चलते हैं और अपने व्यवहारिक स्वभाव से समाज में प्रतिष्ठा हासिल करते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो ये वीडियो अपने दोस्तों से शेयर करें और अपने विचार हमसे कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें। आगे की ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो के लिए आज ही Astrology Tips Hindi में चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.